Hello the question says that question क्या करता है if 1 upon x plus 1 upon x plus 2 is equal to 2 upon x plus 10 then the value of x is देखिए यह भी बिल्कुल सिंपल है इसका हम को simply add कर लेना है तो 1 upon x plus 1 है ठीक है plus करना है उसके बाद 1 upon x plus 2 है is equal to हम लिखेंगे 2 upon x plus 10 लिख देंगे ठीक है अब हम लोग को क्या करना है हम लोग को LCM लेना है तो x plus 1 into x plus 2 हम लोग LCM ले लेते हैं ठीक है cross multiplication 1 1 यहा है तो हम लोग लिखेंगे x plus 2 plus x plus 1 लिख लेंगे ठीक है is equal to 2 upon x plus 10 लिख लेंगे ओके अब यहाँ पर क्या करेंगे जोड़ेंगे तो x x 2 x हो जाएगा और 2 1 3 हो जाएगा upon ठीक है upon को अटाएंगे direct cross multiplication कर सकते तो 2 into इसका multiplication होगा या यहाँ पर ओके अब यहाँ पर multiply करते थे x into 2 x 2 x square हो जाएगा 2 x into 10 करते तो 20 x हो जाएगा ठीक है 3 into x करते तो 3 x हो जाएगा plus 3 into 10 करते तो 30 हो जाएगा इसके बाद इधर वाले में 2 को जेंगते रखेंगे इसका multiplication x into x x square x into 2 2 x हो जाएगा x into 2 2 x हो जाएगा और x 1 into x क्या हो जाएगा x हो जाएगा और फिर 2 into 1 हो जाएगा तो plus 2 हो जाएगा ठीक है और इसको हम bracket को close कर लेंगे अब यहाँ पर देखिएंगे 2 x square plus 20 x और 3 x कितना हो जाएगा 23 x हो जाएगा plus 30 हो जाएगा is equal to इसका multiplication इसके करते तो 2 x square और इसका 3 x total है तो 3 x into 2 करते तो plus 6 x हो जाएगा प्लस 4 हो जाएगा ठीक है अब यहाँ पर 2 x square 2 x square दोनों तरफ cancel out हो जाएगा और उसके बाद यह आपका हो जाएगा 17 x इधर is equal to इधर यह जाएगा तो minus 26 हो जाएगा आपका correct option जोगा option number d minus 26 upon 17 ओके तो यह आपका answer होगा hope this is a question thank you